क्या होता है स्टंट बोलना मेरे को, तुम न्यूज़ रिपोर्ट बोल, स्टंट क्या होता है बोल बोल।
बोला मुझे मुझे बता ना।
Hey guys, welcome to my new vlog. आज के व्लॉग की शुरुआत जो है वो मॉर्निंग के टाइम में हो रही है और अभी हम आए हैं कुछ ऐसी जैसी लोकेशन पे, आप देख सकते हो पीछे। बाकी व्लॉग शूट करना था, मैंने सोचा घर पे शूट करूंगा, बट फिर मेरे को माइंड में आया कि यार डेली डेली घर पे क्या ही शूट करूं, मैं सोचा था कहीं बाहर आके शूट करूं। तो अभी देख सकते हो आप, मेरे सामने दिखाता हूं मैं आपको कुछ। ये देख सकते हो अभी हम कहाँ पे हैं। तो ये नीचे आपको नेशनल हाईवे दिख रहा होगा और वो वहाँ पे चनाब का व्यू देख लो आप, ठीक है। तो अभी हम कुछ ऐसी जैसी जगह पे हैं और आज का सीन ये रहने वाला है कि अभी हमें सबसे पहले जाना है अजय भैया के घर जाना है, क्योंकि जब हम पिछले वाले व्लॉग में जब हम अजय भैया के घर गए हुए थे तो वहाँ पे मैंने अपना मोबाइल का चार्जर भूल दिया था। तो अब मैं सोच रहा हूँ वो चार्जर लेके आते हैं। और यहाँ पे हमने अपनी स्कूटी पार्क की है, पीछे आप देख सकते हो यहाँ पे हमने स्कूटी पार्क की हुई है। तो अब चलते हैं हम। बाकी बबलू भैया ने बोला है कि कुछ कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह भी ले आना, तो हम वो भी लेके आते हैं अभी, ठीक है। तो आपसे मिलते हैं हम कोई पाँच मिनट बाद।
Five minutes later.
तो गाइज अभी टाइम हो रहा है ग्यारह बज के अट्ठाईस मिनट। कि मेरे सामने देख सकते हो आप कितना प्यारा व्यू आ रहा है। तो गाइज जा रहे हैं अभी हम शॉप पे। सबसे पहले तो हमने सामान लेना है। अजय भैया बोल रहे थे, बबलू भैया ने बोला था कि सामान वगैरह ले आना, कुछ कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह, तो हम वो कोल्ड ड्रिंक लेके आते हैं। बाकी आपको पता है यहाँ पे ना कल I think कल के दिन में या परसों के दिन में एक स्कैम हो गया। Raja DC आप जानते ही होंगे, बहुत फेमस यूट्यूबर हैं, तो उनके साथ एक स्कैम हो गया है। उनकी बाइक जो है वो सीज़ हो गई है। आया भी था जिसके बारे में कि उनने वो बाइक बेचनी है, तो वो एक्चुअली में क्या हो गया कि वो बाइक सीज़ हो गई है। वहाँ से नाका क्रॉस कर रहे थे वो, एक उनको गणपत पुल पे ले गए और वहाँ पे उनको चालान वगैरह करवाया और उनकी बाइक जो है वो सीज़ कर दी है। तो काफ़ी बड़ा स्कैम हो गया है वो। तो मेरे पास वो क्लिप होगी है तो मैं आपको वो क्लिप भी दिखा दूंगा अभी। बट
स्टंट पता है क्या होता है?
क्या होता है?
क्या होता है स्टंट बोलना मेरे को, तुम न्यूज़ रिपोर्ट बोल, स्टंट क्या होता है बोल बोलना क्या होता है स्टंट बोल बोल स्टंट क्या होता है।
बोला मुझे मुझे बता ना। बोला पहले नाका क्यों नहीं? आप नाका नहीं देखा आपने वहां से लगा हुआ है, हैं?
नहीं नहीं नाका नहीं देखा मेरे को, मेरे को नाका नहीं देखा। स्टंट आपने स्टंट क्या होता है?
नाका नहीं देखा? ये पुलिस वाले के यहाँ पे क्या होता है पता है आपने?
स्टंट क्या होता है क्या आप बताओ ना, आप बोल रहे हो ना स्टंट बाज है, क्या हुआ स्टंट?
पता है तो वो स्टंट ही हुआ, वो तो स्टंट है हमारे लिए।
स्टंट पता है क्या होता है?
क्या होता है?
क्या होता है स्टंट बोलना मेरे को, तुम न्यूज़ रिपोर्ट बोल, स्टंट क्या होता है बोल बोलना क्या होता है स्टंट बोल बोल स्टंट क्या होता है।
बोला मुझे मुझे बता ना। बोला पहले नाका क्यों नहीं? वो नाका तोड़ा था
ओ पहले स्टंट पता कर ले क्या होता है स्टंट, फिर बोलना, ठीक है?
मैंने भाई, बाद में नाका
क्या स्टंट क्या होता है मेरे को बोलना। स्टंट बाज क्या है स्टंट बाज मेरे को बता।
नाका तोड़ा आपने?
नाका सिंपली मैं निकला यहाँ से, पुलिस वाले अचानक आ गए, फिर मेरे और मैं आप बोल रहे हो स्टंट, आप मेरे को बताओ स्टंट क्या होता है, क्या होता है स्टंट?
सिंपल कैसे निकला नाका? आप बताओ क्या बोल रहे हो आप?
बट सबसे पहले हम जाते हैं कुछ सामान वगैरह लेना है, हम पहले वो सामान ले लेते हैं। लगता है कि शायद उनकी बाइक वहीं पे रोड में ही होगी जहाँ पे वो सीज़ की हुई है, और ऊपर से नंबर प्लेट भी नहीं है, वो तो हम सब जानते हैं। तो चलो कोई बात नहीं, देखते हैं क्या सीन रहता है। मैं भी अब ये इस चीज़ से डर रहा हूँ कि कहीं यहाँ पे भी नाका ना लगाओ, स्कैम हो जाए नहीं तो बहुत बड़ा।
अरुण भैया चलो दुकान पे सामान लेना है।
चलना लगाना।
तो एक ड्यू एक ड्यू बोली थी, बाकी स्टिंग वगैरह। अरुण भैया स्टिंग है, गर्म ही ज़्यादा है गाइस, क्या ही बताऊं आपको मैं इस सर्दी का, इतनी ज़्यादा सर्दी, पूरे ना मेरे आगे से हाथ सुन पड़ जाते हैं। अभी तो मैंने फ़िलहाल जाना है अजय भैया के घर, मेरा चार्जर वहाँ पे रह गया, वो चार्जर लेके आते हैं। तो हम तो देखो, हम तो बराबर रूल्स रेगुलेशंस के साथ ही चलते हैं। जहाँ पे हमें लगता है कि रैश ड्राइव करना चाहिए वहाँ पे रैश ड्राइव भी होता है, जहाँ पे हमें स्लो चलना पड़ता है वहाँ पे हम स्लो भी चलते हैं। बट कुछ कुछ लोग ऐसे होते हैं ना, वो क्या करते हैं कि काफ़ी ज़्यादा तेज़ चलते हैं, जिस वजह से फिर ऐसा ऐसा सब हो जाता है। अब आपको क्या लगता है कि हम यहाँ अपने मार्केट में चलेंगे तो हमें क्या यहाँ पे पुलिस वाले पकड़ेंगे नहीं? हम पे तो ज़्यादा सिकनेस हो गई ना उनकी, क्योंकि गलती एक करता है भुगतते सब है, भुगतना सबको पड़ता है। तो खैर अभी तो हम प्यार से जाएंगे यहाँ से। तो हमने सामान वगैरह भी ले लिया है। अब देखते हैं बबलू भैया कहाँ पे हैं, उनसे मिलते हैं जाके। बोल तो रहे थे यहीं पे कहीं है, कहाँ पे हैं। चलो कोई नहीं, मैं कॉल कर दूंगा ना, गलती तो लगेगी ही लगेगी ना, मतलब गलती एक करे भुगते सब। तो वही स्कैम हो गया है बेचारे राजा भाई के साथ अपने। तो चलो कोई नहीं, मैं तो सोच रहा हूँ जाते हैं उनकी बाइक भी देख लेते हैं कहाँ पे है, बट पहले हम बबलू भैया से मिल रहे हैं ना।
सतारह लगी है, अब ये ग्यारह सतारह के नाम से मशहूर है।
A few moments later.
Charger ले लिया, शायद ले लिया,
रुक बे गाइस अभी।
ये रहा जेब में चार्जर, हमारे जेब में आप देख सकते हो चार्जर, ठीक है। वो हमारे भाभी, भाभी हेलो करो, बाय बाय बोलो अब, ठीक है। तो अब हम जा रहे हैं यहाँ पे हमारे बबलू भैया, वो रही पिकू, पिकू राम किधर जाना है पिकू? शूज लगा लेते हैं हम। तो ये हमारी माता रानी जी का मंदिर है, यहाँ पे दर्शन कर लो, जय कर लो। बाकी पिकू, पिकू इधर आना, इधर आना पिकू, इधर आना। लेना कैसे भागती है। मैं शूज लगा लेता हूँ पहले। क्या कह रहे हो, कहाँ जाना है, कहाँ जाना है पिकू, किधर जाना है? <laughs> ओ कैमरे को नहीं, किधर जाना है पिकू, पिकू कहाँ जाना है? डोडे कहाँ जाना है पिकू? तो गाइज अभी पिकू बोल रही है डोडे जाना है। एक्चुअली मैं शायद से ये भी Raja DC की बाइक देखना चाहती है। तो चलो अब हम आपसे सीधा स्कूटी पे मिलते हैं। तो गाइज बबलू भी आगे आगे जा रहे हैं अपनी वरना लेके, काफी धूल उड़ा रहे हैं, ये देख सकते हो। चलो धूल मत उड़ाओ भाई, धूल मत उड़ाओ, मुझे भी चलना है इसी रोड पे। Off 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 off.
तो गाइस काफ़ी गर्दा गर्दा उठा लिया इन्होंने यहाँ पे। तो देखो यहाँ से रोड बन रही है, हम यहाँ से नीचे लिंक रोड पे जाएंगे। क्या चल रहे हैं गाइस, उनने तो मस्त गाने लगाए हैं, अंदर गाड़ी में बैठे हुए हैं और अंकित भी साथ में है। तो अब ये दो गाने सुनते सुनते जा रहे हैं और मैं इनके पीछे पीछे जा रहा हूँ। बिल्कुल तबाही हो गई रे बाबा, अपनी तो तबाही हो गई ठंड से। मुझे तो काफी ज्यादा सर्दी लग रही है। आप मेरे हाथों की कंडीशन देखोगे ना, बिल्कुल रेड हो चुके हैं गाइस। क्या हुआ, रुके क्यों भाई? हेलो, क्यों रुके, रुके क्यों? तो वहां पे आप उनकी गाड़ी लगी हुई है, तो अब हम उनको पकड़ेंगे जल्दी। बट पहले हमें इस बस से पास लेना पड़ेगा। इन बसेस का ना भरोसा नहीं रखता मैं, क्योंकि अगर इनके पीछे पीछे आप चलोगे ये अचानक से ब्रेक मार देंगे और दूसरे बंदे को टाइम नहीं लगता बिल्कुल भी, बाइक वगैरह वालों को टाइम ही नहीं लगता बिल्कुल भी। कहीं कुछ स्कैम वगैरह हो जाए तो काफ़ी ज़्यादा दिक्कत रहती है। फॉलो नहीं करता कि बसेस वगैरह के ज़्यादा पीछे पीछे चलो आप। देखो अब मैं यहाँ से पास लूँगा इनसे, बट अगर कोई गाड़ी वगैरह ना हुई आगे तो कोई भी नहीं है। तो निकल गए हम। तो व्यू देख सकते हो गाइस आप यहाँ पे कितना प्यारा व्यू आ रहा है अभी दिन में। लिखा भी हुआ है एक्सीडेंट प्रोन एरिया, यहाँ पे ना एक्सीडेंट्स वगैरह काफी होते हैं। वो रहे हमारे बबलू भैया आगे, ये यहाँ पे हमारे बबलू भैया, फाइनली हमने इनको पकड़ लिया है। काफी ज्यादा तेज चलते हैं ये, पता नहीं क्या सोच के तेज चलते हैं। ये देख सकते हो इनकी गाड़ी क्या मजेदार आ रही है। वाह यार वाह, ऑसम गाड़ी है। तो यहाँ पे उनके साथ स्कैम हुआ है, हम वहां पे पहुंचने वाले हैं। बस यहाँ पे हम नाका नहीं होना चाहिए कोई यार, काफी ज्यादा दिक्कत रहती है इधर नाकों से ना अब, क्योंकि यार मैंने आपको पहले बोला ना, गलती एक ने की है, भुगतनी सबको पड़ेगी। अब देखो मैं फुल सपोर्ट करता हूँ अपने राजा। ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, इधर नाका है तो मैं सोच रहा हूँ स्कूटी को साइड पे लगाते हैं हम, हम नहीं जाएंगे, नाके से तो बचना है ना हमें। साइड पे लगाते हैं हम स्कूटी, यहाँ पे पार्क करेंगे गाइस। आगे नाका है, मैंने पहले बताया था। तो यहाँ पे हम स्कूटी वगैरह पार्क करते हैं और निकलते हैं आगे, यहाँ से पैदल जाएंगे बिल्कुल हम, ठीक है। तो यहाँ पे पार्क करते हैं हम। गाइस हमने स्कूटी यहाँ पीछे पार्क कर दी और अब हम आगे जा रहे हैं क्योंकि आगे नाका लगा हुआ है और मैं यहाँ पे स्कूटी पे नहीं चलूँगा क्योंकि मुझे ना लाइसेंस का थोड़ा सा इशू है, अभी तो लर्नर है मेरे पास, स्कैम हो जाएगा काफ़ी। तो मैं अभी सोच रहा हूँ कि खाली ऐसे ही जाते हैं, ठीक है। स्कूटी तो हमने पीछे पार्क कर दी है, वहाँ का कोई इशू नहीं, और हेलमेट भी हमने शॉप पे रख दिया है। अब हम जाते हैं, ऐसे पैदल जाना पड़ रहा है, सोचो क्या क्या करना पड़ता है आपके पीछे, कितना कुछ कर रहे हैं। तो होप आप चैनल को सब्सक्राइब करोगे। अगर वीडियो पसंद आए ना तो वीडियो को ना लाइक कर दिया करो, क्योंकि रीच वगैरह नहीं मिल रही मेरे चैनल पे, काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ रही है इस चीज़ की। तो स्कैम हुआ था, वहाँ पे जाते हैं जल्दी। बबलू भैया भी आगे वेट कर रहे होंगे गाड़ी पे, देखते हैं कहाँ पे हैं यार।
ओ भाई साहब काफ़ी चलना पड़ रहा है। आगे देखो वहाँ पे, आगे दिखाता हूँ मैं आपको जहाँ पे नाका लगा हुआ है ना, वो यहाँ से आगे है वो जगह। वो देखो कितने ट्रक वगैरह रोक के रखे हुए हैं इन्होंने। तो चलो हमने तो अपनी स्कूटी मोड़ दी यहाँ से जल्दी से जल्दी वापस, क्योंकि इनका ना कोई भरोसा नहीं। अब मोटो व्लॉगिंग पे तो यहाँ पे मुझे लगता है कहीं सीन ना क्रिएट कर दें ये काफ़ी ज़्यादा। तो चलो हम जाते हैं आगे, देखते हैं क्या सीन हो रखा है। बबलू भैया कहाँ पे है? तो गाइस पीछे नाका लगा हुआ था, तो मैं यहाँ से ऐसे शरीफों की तरह निकलूँ जैसे कोई बोले मेरे को पता ही नहीं है कुछ भी। तो इस जगह पे ना स्कैम हो रखा था, ये वाली जगह आपको दिख रही होगी यहाँ पे, इस वाली जगह पे स्कैम हो रखा था राजा भाई के साथ। तो वहाँ पे शायद नाका लगा हुआ था, वहाँ पे जहाँ पे वो बंदा एक खड़ा है वहाँ पे शायद नाका लगा था, और वो यहाँ से भागे इधर से, तो यहाँ से उनने पूरा ये मतलब ना ये जितना है, तो यहाँ से I think यहाँ पे उनकी बाइक जो है वो स्किट भी हुई है, यहाँ जैसे दिखाई हुई होगी। तो <clears throat> काफ़ी ज़्यादा तेज़ थे वो, काफ़ी स्पीड में थे, और वीडियो में ऐसे बोल रहे हैं कि जैसे मतलब ना कि स्टंटबाजी पे उन, उनके ऊपर शायद ऑब्जेक्शन की हुई थी, तो इसलिए उनने बोला था। बाकी यहाँ पे हमारे बबलू भैया रुके, अब जाते हैं हम इनके साथ। तो गाइज़ आज मुझे पता लग रहा है लाइसेंस कितना ज़रूरी है। बालों को इग्नोर करो, बाल काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। तो गाइज़ ये वो जगह, अभी मैं सनरूफ से बाहर निकलता हूँ तो ये देख सकते हो आप, यहाँ पे स्कैम हो रखा था, यहाँ पे मतलब यहाँ पे उनकी बाइक सीज की हुई थी, तो अब वो शायद पुलडोडा ली हुई है ना। बाकी गाइज मैं आपको आज वरना की राइड दिखाता हूँ हमारे बबलू भैया के साथ। बबलू भैया काफ़ी प्यार से चलाते हैं गाड़ी, ज़्यादा तेज़ नहीं चलाते, अदरवाइज इनकी गाड़ी भी सीज हो सकती है। तो गाइज अभी हम जा रहे हैं पुलडोडा चौकी के पास, हम वो बाइक देखेंगे, अगर वहाँ पे होगी तो ठीक है, अगर नहीं होती तो कोई बात नहीं, हम आपको क्लिप दिखाएंगे, अदरवाइज हम उनकी बाइक भी दिखाएंगे और उस पर बैठेंगे भी। तो गाइज यहाँ पे उनकी बाइक जो थी वो यहाँ पे थी शायद से, I think यहाँ पे तो बाइक ही नहीं है लेकिन।
तो गाइस ये रही वो पुलिस पोस्ट पुलडोडा की, जहाँ पे बाइक सीज की हुई रखी थी, बट यहाँ पे अभी बाइक नहीं है।
हम्म
मैं तो हुआ क्या उसकी बाइक सीज हुई वो दिखानी थी Raja DC.
अच्छा RajaDC वो, वो कहाँ गई बाइक, लेकिन बाइक ही ले ली यहाँ से, वो वाली मैंने दिखानी थी यार।
उसने असल में वो स्टंट नहीं था।
हाँ वो स्टंट नहीं था वो। गाइस चलो बाइक तो आपको दिखा नहीं पाए, लेकिन हम आपको वो क्लिप दिखा देंगे। और यहाँ पे ना लोग कह रहे हैं कि वो स्टंट नहीं था, वो निकाल रहे थे अपनी, तो वो पुलिस वाले जो थे वो फ्रंट में आ गए थे, काफ़ी ज़्यादा सामने आ गए थे, जिस वजह से क्या हो गया कि वो वहाँ से वो भागे यहाँ से। तो अब लोग लगे कहने कि हाँ जी वो स्टंट मार रहा था, बट ऐसा कुछ नहीं था, स्टंट तो नहीं मारते, वो तो हमें पता है कि वो स्टंट नहीं मारते ऐसे बिना मतलब के। तो इसलिए शायद वो we three boss को इतना गुस्सा आया था, उनने इसलिए इतना वो सब सुनाया उनको कि हाँ जी स्टंटबाज क्या होता है, स्टंट बताओ, स्टंट किसको कहते हैं मारना। तो अभी हम देखते हैं यहाँ से व्यू दिखाते हैं आपको कि अभी हम कौन सी लोकेशन पे। वो देखो ऊपर आपको वहाँ पे डोडा नज़र आ रहा होगा, बाकी यहाँ पे N H two forty four का काम लगा हुआ है। और वो देखो वहाँ पे चिनाब का व्यू, और वो वाली रोड जो है ना वो डोडा की रोड है, वहाँ से जाते हैं डोडा के लिए। सामने आपको एक छोटा सा पुल नज़र आ रहा होगा वहाँ पे, तो वहाँ से आती है। बाकी जाम देख सकते हो कितना ज़्यादा लगता है इस रोड पर। गाइस बाइक दिखानी थी आपको, बाइक नहीं दिखा पाएंगे, स्टंट तो उनने मारा नहीं है, वो जस्ट वहाँ से निकले हैं। तो चलो कोई बात नहीं, मिलते हैं आपसे हम नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो। अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। बाकी दो सौ सब्सक्राइबर्स जल्दी से जल्दी कर दो, दो सौ होने वाले हैं। तो बाकी I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो मिलते हैं आपसे एक मस्त सी बढ़िया सी वीडियो में। तो तब तक के लिए okay bye, take care, peace out guys.